देखिए इस क्वेश्चन में आ, क्या दिया है, इस क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि 3 gram and oxide of a metal is converted to chloride completely and it yield 5 gram chloride, the equivalent weight of metal is. तो देखिए यहाँ पे आपको क्या दिया गया है उस चीज़ को यहाँ पे हम देखते हैं। फर्स्ट तो दिया गया है कि आपके पास मेटल है और ये मेटल क्या कर रहा है, ऑक्सीजन के साथ क्या हो रहा है, कंबाइन हो रहा है, और ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करके आपका ये क्या दे रहा है, ये मेटल ऑक्साइड दे रहा है। This gives metal oxide, ठीक है। और इस मेटल ऑक्साइड में इसका मास दिया गया है कि जो इसका मेटल ऑक्साइड मिल रहा है उसका मास कितना है, 3 ग्राम है, ठीक है। दूसरा बोल रहा है कि अगर आप इसी मेटल ऑक्साइड को, ठीक है, आप इसी मेटल ऑक्साइड को जब आप क्लोरीन के साथ रिएक्ट कराते हैं तो ये completely किस में बदल जाता है, तो ये मेटल क्लोराइड में बदल जाता है। ये आपका किस में बदल जाता है, मेटल क्लोराइड में बदल जाता है। और यहाँ पे ये भी दिया है कि मेटल क्लोराइड का जो वेट दिया गया है वो 5 ग्राम दिया गया है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए जिसमें आपको मेटल ऑक्साइड का वैल्यू दिया है और इधर इस कंपाउंड का वैल्यू दिया है, तो आपको करना क्या है, अगर मान लीजिए इसको हम W1 मान लेते हैं, ठीक है, और इसको हम क्या मान लें, W2 मान लेते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम दोनों का रेशियो लेंगे, W1 divided by W2, ठीक है, तो W1 divided by W2। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं equivalent weight of metal oxide, metal oxide को हम MO लिख रहे हैं, ठीक है, divided by equivalent weight of metal chloride, metal chloride को हम MCl लिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे ये वैल्यू दिया है 3 बाई 5 और इसको आप क्या करिएगा, इसको आप लिख सकते हैं इक्विवेलेंट वेट ऑफ मेटल, ठीक है, plus equivalent weight of oxygen divided by equivalent weight of metal, ठीक है, प्लस आपका इक्विवेलेंट वेट ऑफ क्लोरीन। तो आप देखिएगा यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे तो आप क्या लिख सकते हैं इसको, इक्विवेलेंट वेट ऑफ मेटल और प्लस इक्विवेलेंट वेट ऑफ, अ, जो आपका, अ, वैल्यू होता है ऑक्सीजन का वो 8 लेना है, ठीक है, divided by equivalent weight of metal और फिर प्लस ये इक्विवेलेंट ऑफ क्लोरीन आपका 35.5 आता है। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए। कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग, आ, इधर लाते हैं तो ये आ जाएगा 3 इंटू ई एम, ठीक है, प्लस 35.5 और इधर आप लिख सकते हो 5 इंटू आप लिख सकते हो ई एम प्लस 8, ठीक है। इसको और सॉल्व कर सकते हो तो आप लिख सकते हो three E M, sorry three E M plus three into thirty five point five equals to five E M और इधर आप लिख सकते हो प्लस फाइव इंटू एट, ठीक है। इसको और आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, five E M minus three E M आप लिख सकते हो, और आप इसको कैसे लिख सकते हो, three into thirty five point five minus five into eighty अगर लिखते हो तो ये वैल्यू हो जाएगा टू ई एम और ठीक है, और इसको आप सॉल्व करके फाइनली आप जो भी होगा कैलकुलेट कर लीजिए, three into thirty five point five minus five into eighty, तो ई एम का जो वैल्यू आएगा वो क्या करना है, इसमें आपको डिवाइड कर देना है three into thirty five point five minus ये कितना हो जाएगा, फोर, ये आपका एट है, यहाँ पे ये एट है, एट्टी नहीं है, ये आपका यहाँ पे एट है, तो ये आपका एट है और ये भी एट है, और डिवाइडेड बाई टू करोगे तो आंसर जो हमारा आएगा, ये आंसर यहाँ पे आपका आ जाएगा that is thirty three point two five, ठीक है। तो इस चीज़ को देख लीजिएगा आप लोग सॉल्व करके thirty three point two five, तो यहाँ पे आंसर जो हमारा आएगा आएगा thirty three point two five.